ठीक है। So very very good morning. आज की क्लास मैनेजमेंट की एक तरीके से आ, स्टार्टिंग से क्या-क्या करना है, नहीं करना है, एग्जाम का क्या ब्लूप्रिंट रहेगा इसका, उन सारी चीज़ों पर डिस्कस करेंगे। और क्योंकि इवनिंग के टाइम पे आ, जो है management account की क्लास या तो हम मॉर्निंग में रखेंगे या इवनिंग में थोड़ी जल्दी रख पाएंगे। उसके पीछे रीज़न ये है क्योंकि सात बजे तो आपकी एफएम की क्लास है, सात बजे से पहले ही क्योंकि रेगुलर कॉलेज वाले बच्चे हैं इसके अंदर, तो उनको थोड़ा सा मैनेज करना पड़ सकता है टाइम का। जैसे मैंने management account का थोड़ा सा सभी को मैं ब्लूप्रिंट दे दूं कि सर जो management account है हमारा, सबसे पहले ये अभी फिलहाल के टाइम पे जो management account की हम बात करने जा रहे हैं, ये management account है हमारा bcom ऑनर्स, ये management account है हमारा bcom ऑनर्स, और वो भी सेमेस्टर फाइव के अंदर। इसके अंदर उन बच्चों को ऑप्शन दिया जाता है चूज करने के लिए। सर ये जो सब्जेक्ट है ये पूरा का पूरा आपका एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट से मतलब है कि इसके अंदर सारे के सारे न्यूमेरिकल बेस आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। पेपर की बात करें तो पेपर इतना ज़्यादा लेंदी नहीं होता, लेकिन हाँ एग्जाम जो होता है वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए किस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाए। तो मैं एक बार सारे चैप्टर्स यूनिट वाइज आपको बता दूं कि कौन-कौन से चैप्टर किस यूनिट, या यूनिट को हम छोड़ दें एक बार, किस चैप्टर में से मेनली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पहले हम उन चैप्टर को टारगेट करेंगे, ठीक है। तो हमें और करना भी कैसे है, मैं उसी सीक्वेंस में लिखूंगा कि हमें करना भी कैसे चाहिए और कैसे कैसे ये सारा का सारा रहेगा हमारा, ठीक है। जैसे एग्जाम आ रहे हैं और जो जो मैं लाइव क्लासेस लूंगा आपका, वो सारी चीजें आज हम डिस्कस कर लेंगे। और मेरी कोशिश रहेगी रेगुलर लाइव क्लास लेके इसको ज्यादा से ज्यादा पोर्शन खत्म किया जाए। पहला जो टॉपिक है ना, दैट इज हमारा है प्रॉफिट। सबसे पहले profit volume ratio, profit volume ratio. इस चैप्टर को हम कई नाम से जानते हैं, जैसे इस चैप्टर को हम और किस नाम से जानते हैं, मार्जिनल कॉस्टिंग।
मार्जिनल कॉस्टिंग के नाम से भी जानते हैं। इसको हम एक शॉर्ट फॉर्म है दैट इज पीवीआर के नाम से भी जाना जाता है। तो हर किताब में अलग-अलग नाम लिख देते हैं, लेकिन बच्चे कई बार पूछते हैं सर ये तो है ही नहीं सिलेबस में, इसलिए मैं बता रहा हूँ। इसमें से आपका एक क्वेश्चन 15 नंबर का आना तय है, 15 मार्क्स का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। इस चैप्टर का नेचर पूरा का पूरा फॉर्मूला बेस्ड है लगभग, और कॉन्सेप्चुअल है कि हमें मार्जिनल कॉस्टिंग, फिक्स कॉस्टिंग किस तरीके से निकाला जाए। तो सबसे पहले जो स्टूडेंट भी मार्जिनल कॉस्टिंग जिन्होंने अभी स्टार्ट भी नहीं किया, तो सबसे पहले इसी चैप्टर को आप पिक करिए। इस चैप्टर में टाइम टेकिंग होगा, लेकिन यहाँ से आपका अच्छे से रिदम बन जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले नंबर पे आपने यही चैप्टर स्टार्ट करना है, नंबर 1 पे। देखिए आपका <clears throat> एग्जाम जो है, अभी जितने बच्चे को जो भी लाइव हैं, आप बताइए आपका एग्जाम कौन से डेट पे है इसका मैनेजमेंट का, क्योंकि हर किसी के इतने डेट शीट है ना। आ, जैसे, आ, ज्योति दिया, आप बताइए मैनेजमेंट का एग्जाम किस डेट पे है आपका, क्योंकि मैनेजमेंट का जो एग्जाम है आई गेस दिसंबर एंड या जनवरी फर्स्ट में है। एक बार वॉइस चेक कर लें, वॉइस मेरे पास तो क्लियर है और शायद यहाँ पे, यहाँ पे भी क्लियर है। चलिए आ गया थर्ड जैन को। हाँ जवाब आ गया कि सर थर्ड जैन को है। तो हम एक टाइम अगर फैक्टर लेके चले, पूरा एक, एक ना मैं पूरा एक ब्लूप्रिंट बना देता हूं पहले। टाइम लेके चले थर्ड जैन, आज हमारे पास है 23, यानी आपका नवंबर के म-, महीने में 10 दिन, और आप मान के चलिए दिसंबर के महीने में आपके पास 20 दिन है। तो टोटल आपके पास, सॉरी दिसंबर के महीने में 20 दिन ही मानते हैं, टोटल 30 दिन को लेके चलना है, क्योंकि 15-20 से आपके एग्जाम ही स्टार्ट है, तो अल्टीमेटली 20 दिन ही पढ़ने को मिलेगा आपको। तो 30 दिन के हिसाब से प्रॉफिट वॉल्यूम जो है ये एक बड़ा चैप्टर है, इसके अंदर आप अच्छे से करना है। देखिए इसके अंदर, इस चैप्टर के अंदर कई बार मन में ख्याल आ सकता है कि सर ये कुछ फॉर्मूले समझ में नहीं आ रहा, कभी कौन सा फॉर्मूला लगा देते हो, कभी कौन सा फॉर्मूला लगा देते हो, पता ही नहीं चलता। तो मैं कहना चाहूँगा ये सिर्फ प्रैक्टिस से पता चल सकता है। मैंने जिस तरीके से किया है आप उससे 10 नए तरीके निकाल पाओगे अगर आप प्रैक्टिस करोगे। और हर एक क्वेश्चंस को करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बहुत इजीली क्विकली 5 से 7 मिनट का क्वेश्चंस रहता है, लेकिन कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। तो इसमें आपने ज़्यादा नहीं 5 डेज लेना है।
पाँच दिन का टारगेट लें और इसका टाइम अगर देखें तो टेन आवर्स में आप इसे खत्म करें। मैं मैक्सिमम ले रहा हूं टेन आवर्स, ठीक है ना। दस घंटे में आप इस चैप्टर को पूरे को खत्म करें, इंक्लूडिंग प्रैक्टिस, इंक्लूडिंग वीडियो वगैरह सारी चीजें लेके खत्म कर सकते हैं आप। अगला चैप्टर जो आपको पिक करना चाहिए दैट इज आपको करना चाहिए बजट, सॉरी बजट कह रहा हूं मैं, मार्जिनल एंड एब्जॉर्प्शन, ये चैप्टर है। इस चैप्टर से भी एक क्वेश्चन फिफ्टीन मार्क्स का पूछा जाता है। इस चैप्टर से एक क्वेश्चन फिफ्टीन, हाँ जब तक आपको ये वाला चैप्टर नहीं आएगा आप ये नहीं कर पाएंगे। तो इसमें से भी पंद्रह नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा फिफ्टीन मार्क्स का, फिफ्टीन मार्क्स। और सबसे मजे की बात है इस चैप्टर को करने में आपको हार्डली हार्डली टू डेज लगेंगे। मैंने एप्लीकेशन के अंदर बुक के भी लगभग क्वेश्चंस कर दिए हैं इसके, और जो टेन ईयर के अंदर के क्वेश्चंस हैं वो सारे करके मैंने अपलोड किए हुए हैं। पीवीआर के भी लगभग लगभग बुक के क्वेश्चंस कर दिए हैं, और टेन ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पीवीआर से रिलेटेड थे सारे के सारे अपलोडेड हैं इन दोनों चैप्टर के। तो इसकी प्रैक्टिस तो आप वहां से कर सकते हैं। पहले मैं प्रेफर करूंगा कि आप बुक के क्वेश्चन जो है, है आपका बुक कौन सा है सर? बुक आपका मैं फिर बता दूं। अब देखिए कुछ बच्चे सोचेंगे तीस दिन के लिए क्या बुक लें, तो बुक आपको लेना पड़ेगा। और एक इकलौता बुक सिर्फ और सिर्फ जो मैंने देखा है पचानवे परसेंट यूनिवर्सिटी के अंदर, दिल्ली के अंदर M N Arora management account के लिए प्रेफर किया जाता है और यही चलता है। बाकी और भी राइटर्स के बुक्स हैं लेकिन प्रेफर यही है। आप बुक्स हार्ड कॉपी जरूर लें। अगर आप हार्ड कॉपी नहीं लेंगे तो उसमें आपके वो परफेक्ट प्रैक्टिस नहीं बन पाएगी जो होनी चाहिए, ठीक है। मानता हूं, देखो आप स्टडी कर रहे हो तो इन्वेस्टमेंट तो करना पड़ेगा, तो बुक आपको बाय करना है। हाँ कितनी भी पुरानी बुक ले लो डजेंट मैटर, क्योंकि सिलेबस पिछले मैं बारह साल से कोई चेंज नहीं हुआ है सिलेबस में, पिछले बारह साल से। हाँ दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर एनुअल मोड, सीबीसीएस मोड, एनईपी या फिर फोर ईयर प्लान, बहुत सारी चीजें ये बदली हैं, लेकिन management account का सिलेबस वही रहा, एग्जैक्ट नहीं बदला है, ठीक है सर। इसके बाद आपको जो चैप्टर पिक करना चाहिए दैट इज बजट।
बजट पिक करना चाहिए। हम्म। सर बजट चैप्टर भी बहुत इजी है, इसके अंदर काफी सारे बजट आ जाते हैं, इसमें से भी क्वेश्चंस आपके, क्योंकि मैनेजमेंट का जो सिलेबस है बहुत छोटा है, लेकिन अगर आप पढ़ते हैं तो, अगर नहीं पढ़ेंगे तो आपके लिए बिल्कुल पहाड़ जैसा ही सिलेबस बना रहेगा। अगर मैं बात करूँ आपसे बजट का, 15 मार्क्स का है, इसको करने के लिए आपको 4 डेज लगेंगे, मतलब आप 3 टू 4 डेज मान के चलिए। तीसरे नंबर पे इसको पिक करिएगा। फर्स्ट चैप्टर देखिए थ्योरी का हर में रहता है, उसको मैं कंसीडर नहीं कर रहा। 3 चैप्टर हो गए मेन टारगेटेड। इसके बाद आप चैप्टर उठाइए डिसीजन मेकिंग। डिसीजन मेकिंग, यहाँ पे ऑप्शंस हैं आपके पास, या तो आप डिसीजन मेकिंग उठाइए या स्टैंडर्ड उठाइए, ठीक है, या डिसीजन मेकिंग को पिक करिए या स्टैंडर्ड पिक करिए। तो मैं कहूँगा डिसीजन मेकिंग जो है ये कुछ हद तक इन सभी चैप्टर का टच इसमें देखने को मिलेगा, सभी चैप्टर का टच देखने को मिलेगा। अदरवाइज आप इसको लास्ट में रख सकते हैं। इसके बाद आप, मैं स्टैंडर्ड कॉस्टिंग प्रेफर कर देता हूं। चलिए स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, इसे पहले मत पिक करिएगा, बस मैं आपसे ये कहूँगा। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग सर इसमें से भी 100% 15 मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग सबसे बड़ा जो आपके पूरे सिलेबस का चैप्टर है दैट इज स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। मैं बड़ा भी नहीं कहूँगा, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड और फॉर्मूला बेस्ड है, आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा और बिल्कुल सीधा साधा क्वेश्चन पूछा जाएगा। और इसमें से भी जो क्वेश्चंस आने के चांसेस हैं ना, वो सिर्फ और सिर्फ आपका मटेरियल वेरिएंस या लेबर वेरिएंस में से क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अंदर काफी सारे हम वेरिएंसेस पे डिस्कशन करते हैं और लाइव क्लास में जो मैं फर्स्ट चैप्टर आपका स्टार्ट करूँगा, मैं स्टैंडर्ड पूरा शुरू से कराऊँगा, 10 ईयर के क्वेश्चंस और प्लस बुक के क्वेश्चन मैं स्टार्टिंग से लेके चलूँगा। देखो ना तो profit volume ratio, marginal costing और बजट, ये आप सभी को सेल्फ करना है। सेल्फ इन द सेंस इसके मैंने किताब के क्वेश्चंस रिकॉर्ड करके डाले हुए हैं, प्लस इनके मैंने 10 ईयर के भी क्वेश्चंस रिकॉर्ड करके डाले हुए हैं। आपको बस वीडियो देख के उसको उसके अकॉर्डिंग करना है, बस आपके पास कितना फोकस्ड है वो आप डिसाइड करोगे। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग भी करा रखा है, लेकिन मैं दोबारा कराना चाहूँगा स्टैंडर्ड कॉस्टिंग आपको। 15 मार्क्स का आएगा। सर इसके अंदर कितना समय लगेगा? सर इसके अंदर जैसे कि आपके पास 5 दिन, 7 दिन और ऑलमोस्ट 10 दिन खत्म हो चुके हैं और हमारे पास 30 दिन है, तो इसके अंदर आप 10 दिन लगाइएगा।
और ऐसा नहीं है कि मैंने दस दिन लिख दिया और छह दिन में खत्म हो जाए तो चार दिन बोलोगे आराम करेंगे, नहीं, आपको रिवीजन करते रहना पड़ेगा। अगर आपने रिवीजन करना बंद कर दिया ना तो ऐसे सिचुएशन में आप भूलते जाओगे। सारे चैप्टर्स ऐसे हैं जो भूलने वाले हैं। ये आपको डेली बेसिस पे, अगर आपने इसे कंप्लीट कर लिया तो डेली एक क्वेश्चंस करने पड़ेंगे, नहीं तो अदरवाइज कंप्लीटली आपके माइंड से स्वैप हो जाएगा ये, तो भूल सकते हो इस चैप्टर को, ठीक है। लास्ट में फाइनली एक चैप्टर है हमारा डिसीजन मेकिंग। डिसीजन मेकिंग एक और चैप्टर है relevant costing, decision making. Sir इसमें से भी 15 मार्क्स के क्वेश्चंस आएँगे। सर एग्जाम कितने का आएगा? जनरली मैं एग्जाम के जो प्रपोर्शनेट बता रहा हूं 75 मार्क्स के हिसाब से। तो आप चैप्टर देखेंगे एक, दो, तीन, चार और पांच, पांच चैप्टर है और पांचों चैप्टर में से क्वेश्चंस आने होते हैं। एक चैप्टर और बचता है हमारा रेलेवेंट कॉस्टिंग। रेलेवेंट कॉस्टिंग आधे घंटे का मुश्किल से चैप्टर है, वो ऑलरेडी मैंने डन किया हुआ है, जिसको आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं और लास्ट मोमेंट पे भी करेंगे ना तो हो जाएगा, उसमें ऐसा कुछ नहीं है। मेनली ये चैप्टर है, सीक्वेंस आपको यही फॉलो करने हैं। और अगर आप बुक के क्वेश्चंस और 10 ईयर के क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेते हो, आप यकीन करिएगा आपका एग्जाम 2 घंटे में खत्म हो जाएगा। 2 आवर्स में आपका एग्जाम फिनिश्ड हो जाएगा। और ये सब्जेक्ट आपके रियल लाइफ के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सर कैसे? सर रियल लाइफ में इसलिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है बिकॉज ऑफ कि आगे आप एमबीए करेंगे तो ये सब्जेक्ट्स आएगा, आगे आप एमकॉम करेंगे तो ये सब्जेक्ट आएगा, आगे आप सीए करना चाहते हैं या सीएस करना चाहते हैं, यानी आप अपनी एजुकेशन जर्नी आगे कंटिन्यू रखना चाहते हैं फर्दर अपने नॉलेज एनहांस के लिए या अपने स्किल एनहांस के लिए, तो ये सब्जेक्ट से आप बच नहीं पाएंगे। तो अगर आप अभी पढ़ लेते हैं तो उस टाइम पे आपको आसानी होगा। बहुत बच्चों ने इसको ऑप्ट नहीं किया है, इसके बदले दूसरे सब्जेक्ट्स लिए हुए हैं। हो सकता है उनका कुछ भी रीजन हो, लेकिन मैं यही कहना चाहूंगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा हमारा मैनेजमेंट का पूरा सिनेरियो है कि किस तरीके से करना है। अब <clears throat> हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं सर, ये पूरा का पूरा है और ये इस तरीके से कंप्लीट करेंगे। इसके अंदर मैंने अभी फिलहाल आपके हिसाब से कितने घंटे का सिलेबस है, क्या है नहीं, वो नहीं बनाया है। मैं वीडियो के ऊपर स्टार भी लगा दूंगा आपके।